हाई दोस्तो मेरा नवी सेख तो जैसे कि दोस्तो आज इस वीडियो में बात करेंगे OPPO Reno 3 के बारे में तो जैसे कि दोस्तो आपको पता हुआ कि OPPO Reno 2 को अभी लाँच हुए महीनों भी नहीं हुए है लेकिन यहाँ पे OPPO Reno 3 को कंपनी जल्दी लाँच कर सकती है और जैसे कि यहाँ पे स्मार्टफोन की जो एसिपिकरिशन है इंटरनेट पे लीक होने लगी है और कहा ये भी जा रहा है कि स्मार्टफोन आपको OPPO 3 में 5G का सपोट भी देखने को मिल सकता है तो ऐसे में स्मार्टफोन काफी अच्छे होने वाली है तो आज इस वीडियो में जानेंगे स्मार्टफोन की प्राइस लॉंच लेट और एसिपिकरिशन इन सब बातों पर चार्चा करेंगे तो वीडियो स्टाट करने से पर लगा है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की और चैनल को सब्सक्राइब करके वे वाली बटन को दबादेना तक इसी प्राइल इंफोर्मेशन आपके साथ से करता रहूंगा नमस्कार दोस्तों मैं और वीसेघ आप देख़े नहीं में टेक्रिकन तो चली सिरू करते हैं तो जैसे कि दोस्तों अब बात कर लेते हैं ओपो रेनो 3 की लिक एसी प्रेक्विकिशन के बारे में आएगी और यहां पे आपकी जो स्क्रीन जो है काफी जाला HD देखने में लगेगी इसके अलावा स्मार्टफोन की अगर डिस्प्ले की साइज की बात किया जाए तो आपको यहां पे 6.5 इंच की एक फूल HD पलस की डिस्प्ले देखने को मिलेगी जहां पे आपको काफी बड़ी स्क्रीन देखने को मिल सकती है इसके अलाबा इसके भी प्रोटेक्शन की बात किया जाए तो आपको यहाँ पर कौर्णिंग ओलिया गलास 6 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है जो की काफी एक अप्रेट लेवल का यहाँ पर प्रोटेक्शन देखने को मिलता है इसे पहले वाले स्मार्टफोन जैसे के य यहां पे Redmi Note 8 Pro की बात कर लिया जाए तो आपको यहां पर Corning Gorilla Glass 5 का protection देखने को मिल रहा था लेकिन कंपनी ने एक step आगे लेके यहां पर 6 का protection दिया है साथी security की बात किया जाया तो यहां पर आपको एक in display fingerprint sensor देखने को मिलते हैं तो ऐसे में दोस्तों अब बात कर लेते हैं smartphone की full details की तो जैसे कि आपको यहां पे आगे और पीछे दोनों तरफ से आपको Corning Gorilla Glass 6 का protection देखने को मिलेगा इसके अलाबा यहां पे smartphone की processor की बात किया जाया जो कि आपको multitasking के लिए यहां पे Qualcomm Snapdragon 735 का processor देखने को मिलता है जो कि काफी एक powerful processor के साथ आते हैं तो ऐसे में PUBG game काफी अच्छे सकते हो High Graphic में कोई दिक्रत नहीं होगी साथी smartphone की अगर RAM की बात किया जाया तो आपको यहां पे maximum RAM जो कि आपको 8GB तक के RAM के साथ smartphone आपको देखने को मिलेंगे इसके अलाब बैटरी की बात किया जाया तो यहां पे बैटरी भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है यहां पे आपको 45 copy मेंच की बैटरी की बात है जहां कि यहां के कुल मिलाखे काफी अच्छी gaming होसकती है साथी अब बात किया जारे की तो चार्जर भी यहां काफी अच्छी देखने को मिल रही है तो जैसे कि यहाँ पे जो ओपो के तरफ से फास चार्जिंग जो बुक वाली जो है आपको यहाँ पे 4.0 का सपोर्ट देखने को मिल रहा है तो ऐसे में स्मार्टफोन जो है कूल मिला के काफी अच्छे स्मार्टफोन साबित होंगे तो जैसे कि यहाँ पे स्मार्टफोन के रियर में आपको 4.0 कामरा केमरा ओखने को मिलता है इसके अलावा आपको दूसरे कैमरे जो की आट मेया पिकसल का एक Altiverate चैमरा और तिसरे कैमरे की बात कर लिया जा तो आपको यहाँ पर 32 में पिक्सल का एक front camera भी दिया जा रहा है और साथी बात कर लिए स्मार्टफोन की अन्य एक्सिफिक्षन पे तो जैसे कि OPPO 903 में आपको USB Type-C का support देखने को मिलता है और यहां पे USB का भी fast होने वाले हैं USB का भजन की बात कर लिए तो आपको यहां पे 3.1 का support देखने को मिलते हैं इसके अलाबा स्मार्टफोन की जो audio output भी काफी अच्छे ने वाली है क्योंकि यहां पे आपको studio speaker, w audio tech जैसे कई सारे features आपको देखने को मिलते हैं और इसके अलाबा एक और features जो कि आपको AMI के smartphone में देखने को मिलते हैं जो कि आपको IR Blaster तो ऐसे में smartphone काफी अच्छे हो सकते हैं तो ऐसे में आप सवाल यह ठता है कि smartphone की जो price क्या हो सकती है तो smartphone की price जो भी लिक हो गई है जैसे कि smartphone की price जो है वो निकल के आ रही है जैसे कि 8GB और 108GB storage वाले smartphone अगर आप लेते हो तो वो लगवाग आपको 33,200 रुपए में देखने को मिलते हैं और इसके बाद अगर बात करेते हैं 8GB और 256GB storage वाली कीमत की तो यहां पर आपको 36,200 रुपए में देखने को मिलती है तो ऐसे में smartphone की जो price से वो अच्छे होने वाली है अगर smartphone अगर 5G में आते हैं तो smartphone की जो price से काफी अच्छी होने वाली है क्योंकि smartphone की जो processor है 735 वो एक 5G को support कर सकते हैं तो ऐसे मनुमान यह लगा जारा कि smartphone 5G को support कर सकते हैं तो ऐसे में दोस्तों वीडियो में तो नहीं कैसी लगे में वीडियो कमेंट में ज़रू बताना और इसके अलाबा में चाहिए को subscribe करके वीडियो को लाग जो करना तक किसी पगार की information आपके साथ से करता रहूंगा तब तक के लिए जय हीन बंदे मातरा